हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि भाई मैंने आपको कल रिव्यू दिया था Pulsar 125 का, नई वाली मॉडल थी, आपको पता है दोस्तों बिल्कुल नया एंड फ्रेश मॉडल है जो कि नया ग्रीन कलर आया है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ना इस बाइक का डिटेल जो है ना आपको टॉप फाइव रीज़न बताने वाला हूँ कि ऐसे कौन से पांच रीज़न है जिस रीज़न से दोस्तों आप इस बाइक के साथ में जा सकते हैं। यानी ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो अगर दोस्तों आप जानना चाहते हैं तो भाई आप प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको मैं डिटेल में जो है सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेंगे इस बाइक के प्राइस के बारे में, ठीक है। देखिए आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, ये जो Pulsar 125 है ये ना बेस मॉडल है जिसे हम नियॉन मॉडल कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें डिजिटल मीटर भी नहीं आता, आपने देखा होगा वीडियो में। तो दोस्तों ये जो मॉडल है ना ये एक्स रूम प्राइस आ रहा है लगभग एटी सिक्स थाउजेंड, छियासी हज़ार रुपये के आसपास की जो है ना आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले दोस्तों इसके On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ इंश्योरेंस चार्ज से फर्क होता है। ये बाइक हमारे दोस्तों रायपुर छत्तीसगढ़ में आपको मैं बता रहा हूँ On Road Price आ रही है लगभग one lakh three thousand rupees से one lakh four thousand rupees के आसपास की On Road Price मिलती है। अब दोस्तों आप लोगों के स्टेट एंड सिटी में इसका क्या अगर प्राइस आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इसके डिटेल रिव्यू में। दोस्तों इसका मैं सॉरी डिटेल रिव्यू में टॉप फाइव रीज़न में। दोस्तों इस बाइक को खरीदने का जो सबसे पहला रीज़न निकल कर आता है भाई, वो निकल के आता है इसकी पावर एंड परफॉर्मेंस। अब देखिए भाई आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि पल्सर को हम उसकी परफॉर्मेंस के नाम से जानते हैं, ठीक है। और आपको पता है दोस्तों ये 125 सेगमेंट की बाइक है और प्राइस भी उतना है जितना होंडा की एसपी का मिलता है, बट एसपी से कहीं ज़्यादा पावर है इसमें। इसमें 11.8 का पीएस पावर है एंड लगभग 10.8 के आसपास का टॉर्क मिलता है, जो कि एसपी में आपको लगभग 10.7 का पावर मिलता है, 10.6 का टॉर्क मिलता है, लगभग 11 का टॉर्क है। तो पावर एंड टॉर्क वो आपको Pulsar 125 में ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता है दोस्तों। और ये इसका सबसे पहला रीज़न है कि आप इस बाइक के साथ में जा सकते हैं, क्योंकि भाई देखिए आप भाई 125 सेगमेंट के बाइक ढूंढ के हो रहे हैं क्योंकि आपको पावर चाहिए, परफॉर्मेंस चाहिए। तो भाई इस मतलब कैटेगरी में अगर आप जाएंगे तो भाई Pulsar 125 से अच्छा ऑप्शन नहीं है 125 सेगमेंट में, ठीक। नेक्स्ट रीजन वो है दोस्तों इसका लुक एंड डिजाइन। दोस्तों पल्सर जो 125 है ना वो लुकिंग वाइज भी बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। आप किसी भी बाइक से कंपेयर कर लीजिए, देखिए 125 में ना काफ़ी ज़्यादा बल्कि लगती है, काफ़ी बड़ी लगती है और इसका लुक एंड डिजाइन काफ़ी अच्छा निकल के आता है। प्रॉपर आपको ना एक स्पोर्ट्स सेगमेंट वाला फील देती है आपको Pulsar 125। ये भी बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण से आप इस बाइक को ले सकते हैं। दोस्तों इस बाइक को खरीदने का जो नेक्स्ट रीजन निकल कर आता है मेरी नज़रों में, वो निकल के आता है दोस्तों इसका माइलेज। देखिए आपको पता है दोस्तों हम एक 125 सेगमेंट की बाइक के साथ में जा क्यों रहे हैं, जाहिर सी बात हम इसलिए जा रहे हैं क्योंकि भाई हमें चाहिए माइलेज। और आपको बता दूं इसका जो माइलेज है दोस्तों आपको बहुत तगड़ा देखने को मिलता है। ये बाइक आपको मिनिमम 60 के आसपास का माइलेज ऑफर कर सकती है, या 60 के आसपास का माइलेज देती है जब आप इसे हाईवे में राइड करेंगे। इवन 60 प्लस का माइलेज जाता है इस बाइक का। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण से आप इस बाइक के साथ में जा सकते हैं। दोस्तों इसे खरीदने का जो नेक्स्ट रीजन निकल कर आता है वो निकल के आता है इसका कंफर्ट। अब देखिए जाहिर सी बात है भाई, अगर एक छोटी बाइक ले रहे हैं तो भाई फैमिली भी बहुत इंपॉर्टेंट रखती है और फैमिली के साथ राइड करना है तो जाहिर सी बात है भाई कंफर्ट होना चाहिए। भाई साहब इस मामले में भी ये बाइक बहुत तगड़ी है दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है। देखिए सिंगल अगर राइड कर रहे हैं तो आप 200-300 किलोमीटर खींच दीजिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और अगर आप किसी के साथ में राइड कर रहे हैं पिलियन के साथ में, तो भी आप 200 किलोमीटर चलाएंगे तो भी दोस्तों आपको जो है ना कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, नहीं आने वाली, ठीक। तो ये भी दोस्तों एक बहुत अच्छा और एक बड़ा एडवांटेज जो है आपको इसमें देखने को मिलेगा, मतलब एक रीज़न आपको मिल जाता है इसे खरीदने का। दोस्तों इसे लेने का जो नेक्स्ट रीज़न निकल कर आता है मेरी नज़रों में, वो निकल के आता है दोस्तों इसका इंजन। आपको मैं बता दूं pulsar 125 का जो इंजन क्वालिटी दोस्तों उसे भी होंडा ने काफ़ी अच्छी तरीके से जो है ध्यान दिया है और इंजन की क्वालिटी दोस्तों जो है काफ़ी अच्छा इन्होंने ऑफर किया है, ठीक है। तो ये भी दोस्तों आपको एक बहुत अच्छा जो है आपको एक मतलब कह सकते हैं रीजन जो आपको मिलेगा वो है इसका इंजन क्वालिटी, ठीक, जो कि आपको इसमें ज़रूर ज़रूर देखने को मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट रीजन है इस बाइक को खरीदने का, ठीक है, वो निकल के आता है दोस्तों इसका मेंटेनेंस कॉस्ट। अब जाहिर सी बात है दोस्तों जब भी हम एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो भाई हम मेंटेनेंस कॉस्ट के बारे में जरूर सोचते हैं कि भाई इसका मेंटेनेंस कितना होगा, भाई कोई भी सोचेगा। आपको मैं बता दूं दोस्तों इसका जो मेंटेनेंस है ना वो बहुत ही लो है, क्योंकि पहली बात तो 125 की बाइक है और दूसरी बात ये कि इंडियन मार्केट की बाइक है। इंडियन मार्केट होने की वजह से क्या होता है कि भाई लो मेंटेनेंस बाइक निकल कर आती है, क्योंकि पास्ट की जो मतलब पार्ट्स की जो कॉस्ट होती है वो काफ़ी कम होती है। तो ये भी एक रीज़न है जिससे आप इसे ले सकते हैं। वही दोस्तों जो नेक्स्ट रीज़न है, लास्ट रीज़न है इसका फीडबैक यानी कि रिव्यू। अब देखिए जब भी हम कोई चीज़ खरीद रहे हैं तो भाई सबसे पहले हम ना लोगों से पूछते हैं कि भाई ये कैसा है। भाई अमेजन में भी कोई सामान खरीदते हैं तो पहले रिव्यू देखते हैं, हालांकि वो फेक रिव्यू भी होते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक का सबसे अच्छी चीज़ है कि फीडबैक बहुत अच्छा है। आप किसी से भी पूछने जाएंगे इस बाइक के बारे में तो आपसे यही कहेगा कि भाई आंख बंद करके जो है आप इस बाइक के साथ में जाइए, क्योंकि दोस्तों ये बजाज है, अपना इंडियन ब्रांड है, इस वजह से भी आपको इसके साथ में जाना चाहिए। अब बात जज्बात होने की जरूरत नहीं है भाई, है ये बाइक बहुत अच्छी, ठीक है, बहुत अच्छी बाइक जो है कंपनी ने बनाई है, चाहे बात हो पावर की, परफॉर्मेंस की, लुक की, डिज़ाइन की, सारी चीज़ें हमें इसमें बेहतर देखने को मिलता है। इस रीजन से भी दोस्तों आप जो इस बाइक के साथ में जा सकते हैं। बाकी दोस्तों मैंने अपनी तरफ से सारे रीज़न आपको बताया, अगर आपकी तरफ से आपको लगता है कि कोई और भी रीज़न है तो आप मेरे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ आपको मैं एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।